तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आज से लगभग तेईस दिनों पहले वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई इंडियन पैन इंडिया फिल्म यानी कि पोन्नियिन सेल्वन के शुरुआती तेईस दिनों के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, और बात करेंगे कि Ponniyin Selvan part two film ने जो है अपने शुरुआती तेईस दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड यानी कि दुनिया भर से जो है टोटल कितने रुपए की कमाई की है। और दोस्तों साथ ही साथ बात करेंगे कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही या हो चुकी है फ्लॉप। तो दोस्तों आपको बता दूं कि पोन्नियिन सेल्वन पार्ट टू जिस फिल्म में देखने को मिल रहे हैं Chiyaan Vikram और उनके साथ देखने को मिल रहे हैं जयम रवि, Karthi, त्रिशा कृष्णन और Aishwarya Rai बच्चन। वहीं दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट किया है लेजेंडरी डायरेक्टर यानी कि मणिरत्नम सर ने। वहीं दोस्तों अगर बात करें कि इस फिल्म का बजट कितना है और इस फिल्म ने अभी तक कितने रुपए की कमाई करी, तो दोस्तों आपको बता दूं कि पोन्नियिन सेल्वन पार्ट टू फिल्म का जो टोटल बजट है वो बताया जा रहा है लगभग ढाई सौ करोड़ रुपए का। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म को जो है वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर लगभग जो है छः हज़ार स्क्रीन पर जो है रिलीज किया गया था। और दोस्तों अब आपको बता दूं कि जहां यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुआ लगभग तेईस दिन जो है पूरी तरह से कंप्लीट कर चुकी है। और बात करें कि इस फिल्म ने अभी तक कितने रुपए की कमाई करी, तो दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म ने अपने शुरुआती बाईस दिनों के अंदर जो है बॉक्स ऑफिस पर से टोटल एक सौ छिहत्तर करोड़ पचास लाख रुपए का जो है इंडिया नेट कलेक्शन, वहीं तकरीबन जो है दो सौ आठ करोड़ रुपए का जो है टोटल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन जो है अपने शुरुआती बाईस दिनों के अंदर किया है। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस फिल्म ने जो है ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों में जो है तकरीबन एक सौ उन्नीस करोड़ रुपए की कमाई की है। और इसी के साथ इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड यानी कि दुनिया भर से जो टोटल कलेक्शन हो रहा है वो हो रहा है लगभग तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का। बात करें दोस्तों इस फिल्म के तेईसवें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दूं कि Ponniyin Selvan part two film जो है अपने तेईसवें दिन भी बॉक्स ऑफिस पर से जो है काफ़ी वेल कमाई कर रही है, जहां पर यह फिल्म जो अपने तेईसवें दिन जो है टोटल लगभग सत्तर लाख रुपए का जो है ऑल इंडिया नेट कलेक्शन, वहीं तकरीबन जो है एक करोड़ रुपए का जो है total world wide gross collection कर रही है। और दोस्तों आपको बता दूं कि Ponniyin Selvan part two film box office पर से जो है अभी तक एक सेमी हिट फिल्म जो है साबित हुई है। और दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आने वाले दिनों के अंदर जो है इस फिल्म का कलेक्शन साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा का हो जाता है तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर से जो है एक हिट फिल्म का टैग हासिल कर लेगी। हालांकि दोस्तों बताओ कि अगर आपने पोन्नियिन सेल्वन पार्ट टू फिल्म देखी तो आपको ये फिल्म कैसी लगी हमें जो है अपनी राय कमेंट बॉक्स से जरूर बताएं। साथ ही साथ दोस्तों हमारे और आपके चैनल को भी जो है सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।